क्लास फाइव इन्नी ग्रामा चैप्टर सेवन काल आज हम लोग काल के बारे में पढ़ेंगे दोभी कपड़े दो रहा है, दोभी ने कपड़े दोए, दोभी कपड़े दोएगा उपर दिये गए वाके में रंगिन सब्द काम के अलग-अलग समय में पूरा होने के बारे में बता रहा है पहले वाके में काम चल रहे हैं समय में हो रहा है, दूसरे वाके में कारे भीते हुए समय में पूरा हो चुका है तीसरे वाके से पता चलता है कि कारे आगे समय में संपन्ड होगा क्रिया के जिस रूप से उसके संपन्ड होने के समय का पता चलता उसे काल कहते है क्रिया का वारूप जिससे उसका संपन्ड होने के समय का ज्यानू उसको काल कहते है काल के बेद काल के तीन बेद होते हैं वर्तमान काल बूत काल भविसे काल क्रिया के जिस रूप से काम के चल रहे समय में पुरा होने का बोध होता है उसे वर्तमान काल कहते हैं क्रिया का वारूप जिसे या पता चले की कारे चल रहा है या हो रहा है उसे वर्तमान काल कहते हैं जैसे मानस खाना खा रहा है सूरज हुग रहा है मैं बाजार जा रहा हूँ दादी जी कहानी सुना रही है वर्तमान काल की पहचान वाक्य के अंत में आए है हूँ हो आदी से आसानी से की जा सकती है वर्तमान काल में वाक्य के अंत में है हूँ हो ये सब सब्दो तो वह वर्तमान काल का पहचान कराता है बूत काल, क्रिया के जिस रूप से उसके भूत बीते हुए समय में क्रिया पुर्ण होने का पता चले उसको बूत काल कहते हैं जैसे राधा ने गाना गाया, कल मैं दिली गया था, मदूर खाना खाचुकी, खाचुका था इन समय कारे के बीते हुए कल में हुआ था, यह पता चलता है और यह भूत काल का उधाराना है भूत काल की पहचान वाके के अंत में आए आए या था, थे, थी से किया जा सकता है भविसे कल, किरिया के जिस रूप से उसके आगे आने वाले समय में पूरा होने का बोध हो, उसे भविसे कल कहते हैं किरिया का वह रूप जिस से उसके आगे आने वाला समय का ज्यान होता है उसको भविसे कल कहते हैं, जैसे नीशा अपना जन दिन मनाएगी, मैं साइकल चलाऊंगा, मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा, हम लाल किला देखने जाएंगे इन सब उधारनों से यह पता चलता है कि यह सब कारे आने वाले समय में संपन होगा भविसे कल की पहचान वाके के अंत में आने वाले गागे गी से की जा सकती है भविसे कल का मतलब जिस वाके के अंत में गागी गी रहे उसे वह भविसे कल का उधारन है उससे भवी से काल के पहचान की जा सकती है